आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे यूजीसी के बारे में। आप जानते हैं कि भारत के अंदर कोई भी कोर्स होता है, कोई भी एडमिशन होता है, किसी भी UNIVERSITY में होता है या किसी भी कॉलेज में होता है, प्राइवेट है या फिर आपकी पब्लिक सरकारी UNIVERSITY है, सभी तरीके की यूनिवर्सिटीज़ जो होती हैं उनको यूजीसी से मान्यता लेनी होती है और यूजीसी ही उनके लिए रूल्स और रेगुलेशन बनाता है। यूजीसी की तरफ से एक नई जानकारी दी गई है जिसमें उनकी तरफ से कुछ यूनिवर्सिटीज़ को चेतावनी दी गई है, WARNING दी गई है। तो आज की जो हमारी वीडियो है वो इसी के ऊपर है कि क्या वो WARNING और किस तरीके की यूनिवर्सिटीज़ को क्या काम करने से मना किया गया है। यूजीसी WARNING इन यूनिवर्सिटीज़ के खिलाफ यूजीसी ने जारी की चेतावनी। तो वीडियो की शुरुआत करते हैं। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और वीडियो को आप इस लाइक और शेयर जरूर कीजिए। तो सीधा वीडियो की शुरुआत करते हैं और आगे देखते हैं कि यहाँ पर क्या जानकारी दी गई है। UGC issued WARNING against deemed universities. Deemed universities और UNIVERSITY में सबसे पहले जान लेना जरूरी है कि फ़र्क क्या होता है। आपने अगर कई बार एडमिशन एडवर्टाइजमेंट्स पढ़े हो यूनिवर्सिटीज़ के, जहाँ पर नए एडमिशन के लिए बोला जाता है कि हमारे यहाँ ये कोर्स करवाया जाता है या ये कोर्स करवाया जाता है, आप इस session में हमारे यहाँ पर नया एडमिशन ले लीजिए। आपने बड़े-बड़े एडवर्टाइजमेंट देखे होंगे या फिर आपने जो अखबार होते हैं, जो न्यूज़पेपर होता है, उनमें भी एडवर्टाइजमेंट आपको विज्ञापन देखने को मिलते हैं। उसमें कुछ होते हैं जो कि सीधा लिखते हैं कि UNIVERSITY है वो, और कुछ में लिखा हुआ होता है ब्रैकेट में आप देखेंगे नीचे कि डीम्ड टू बी UNIVERSITY. तो इसे डीम्ड टू बी UNIVERSITY होता क्या है, सबसे पहले ये जान लेना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो क्या होता है, ऐसी यूनिवर्सिटीज़ होती हैं जो कि इस समय UNIVERSITY नहीं है, यानी कि यूजीसी की तरफ से उनको UNIVERSITY वाली जो मान्यता होती है या UNIVERSITY वाली जो भी गाइडलाइंस है, जो कि रिक्वायरमेंट है आपकी यूजीसी की तरफ से भेजी गई हैं, उनको अभी पूरा नहीं किया है। यानी कि अभी उन्होंने उन गाइडलाइंस को, जो भी रिक्वायरमेंट यूजीसी की तरफ से बताई गई हैं कि वो जब रिक्वायरमेंट आप पूरी कर लेंगे तभी आपको यूजीसी वाली, आपको यूजीसी से UNIVERSITY वाली मान्यता मिलेगी, वो अभी उन्होंने पूरी नहीं की है। अभी उनको पूरा करने में उनको समय लगेगा। तो ऐसी यूनिवर्सिटीज़ जो होती हैं उनको डीम्ड टू बी UNIVERSITY लिखा जाता है। आपने कई एडवर्टाइजमेंट वगैरह में देखा होगा कि UNIVERSITY का बड़ा पोस्टर होता है, उसमें नाम लिखा होता है, लेकिन ब्रैकेट में डीम्ड टू बी UNIVERSITY जो है वो लिखा हुआ होता है। तो उनके बारे में यहाँ पर बात की जा रही है कि यूजीसी ने अपना लेटेस्ट नोटिफिकेशन जो निकाला है उसमें डीम्ड UNIVERSITY के जितने भी इंस्टीट्यूशंस हैं उनके नाम में विश्वविद्यालय का प्रयोग करने के लिए चेतावनी जारी की है। यानी कि कहा गया है कि आप जो डीम्ड यूनिवर्सिटीज है वो अपने नाम के आगे UNIVERSITY ना लगाएं, ये कहा गया है। जारी आधिकारिक सूचना में ये जानकारी दी गई है कि यूजीसी के संज्ञान में आया, यूजीसी की तरफ से यूजीसी को जानकारी मिली है कि कई संस्थान ऐसे जिन्होंने डीम्ड विश्वविद्यालय का दर्जा दिया गया, यानी कि अभी उनको सिर्फ डीम्ड विश्वविद्यालय का दर्जा दिया गया है, और वो विश्वविद्यालय शब्द का प्रयोग कर रहे हैं, जो कि यूजीसी की अधिनियम 23 जो है उसके खिलाफ है। यानी कि उनको अभी जो मान्यता मिली है वो सिर्फ डीम्ड UNIVERSITY की मिली है, लेकिन वो अपने नाम के आगे सीधा UNIVERSITY लगा रहे हैं, जो कि गलत है और इस तरीके से उनको गलत प्रचार नहीं करना चाहिए, ये जानकारी दी जा रही है। आगे बताया गया है डीम्ड विश्वविद्यालयों के लिए विश्वविद्यालय शब्द के प्रयोग पर प्रतिबंध, यानी कि जो डीम्ड विश्वविद्यालय होते हैं वो अपने नाम के आगे विश्वविद्यालय नहीं लगा सकते। इसमें धारा 23 जो है यूजीसी की, उसमें बताया गया है कि विश्वविद्यालय शब्द के उपयोग पर प्रतिबंध इस प्रकार है कि कोई संस्था, चाहे कॉरपोरेट निकाय हो या फिर नहीं, एक विश्वविद्यालय के अलावा या उसके द्वारा स्थापित निगमित केंद्रीय अधिनियम, एक प्रांतीय अधिनियम या राज्य अधिनियम किसी भी तरीके से विश्वविद्यालय शब्द को अपने नाम से जोड़ने का हकदार रहेगा। यानी कि आपने स्टेट रूल के जरिए या फिर सेंट्रल रूल के जरिए अगर आपने कोई UNIVERSITY बनाई है तभी आप UNIVERSITY जो है उसके आगे लिख सकते हैं, बिना उसके आप अपना UNIVERSITY नाम का शब्द का जो उपयोग है वो नहीं कर सकते। तो ये जानकारी दी गई है कि जो डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटीज होती हैं उनको UNIVERSITY शब्द वो अपने नाम के आगे नहीं लगा सकते। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर जरूर कीजिए।